सिर्फ दो लवंग लेकर के ये मंत्र बोल देना, सामने वाला आपके प्यार में गुलाम बन जाएगा, आपके प्यार में गुलामी करेगा, आपकी हर बात को मानेगा और प्यार तुरंत आपके वश में भी हो जाएगा। नमस्कार मेरे भक्तों, मैं हूं world famous astrologer Baba Sonu Tiwari और आज मैं आप सभी को मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार को पल भर में पाने का एक ऐसा मोहिनी टोटका बताने जा रहे हैं जिसको मात्र एक बार के करने से ही आपकी मोहब्बत आपको खुद कॉल करेगी, आपका प्यार आपके वश में हो जाएगा। जो प्यार आपसे बात नहीं करता है वो बात करने को बेकरार हो जाएगा। साथ ही साथ मनचाहा प्यार भी आपके वश में हो जाएगा, आपसे मोहब्बत करेगा, आपसे प्यार करेगा और आपके बगैर एक सेकंड भी नहीं रह पाएगा। बस कौन सा मंत्र है जिससे दो लौंग लेकर बोल देने से ही पार्टनर सहित पूरा परिवार आपके वश में हो जाएगा, आपका प्यार आपका गुलामी करेगा, आपके वश में रहेगा, आपके साथ में रहेगा। चलिए हम आप सभी को बताते हैं। उसके पहले यदि अभी तक मेरे चैनल पे नए हो, मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और जो भी समस्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके हमें बताना, क्योंकि हम बहुत सारे लोगों का कमेंट देखकर भी टोने टोटके सिद्ध कर देते हैं और उनका प्यार उनको तत्काल मिल जाता है। देखिएगा मेरे भक्तों, इसके लिए आपको मंगलवार के दिन बस दो लवंग लेना है। कब लेना है ये भी सुनिएगा। जब दोपहर में बारह बजता है उसके बाद और शाम में जब छः बजता है, शाम ढलता है, उसके पहले लेना है। बस दो लवंग ही लेना है। इसके बाद में आपको कुछ भी लेने की सामग्री की ज़रूरत नहीं है। बस दो लवंग जैसे लीजिएगा, इसी लवंग को लेकर के आप कहीं पे भी तीन फिरे रास्ते पे चले जाइएगा और जैसे जाइएगा देख लीजिएगा अगल बगल में कोई देखे ना, टोके ना, रोके ना, आपसे बोल बात करे ना। जैसे उस तीन फिरे रास्ते पे जाइएगा, पूरब दिशा में घूम जाइएगा, फिर अपने प्यार का नाम एक बार बोलिएगा और एक बार पूरब दिशा में फूंके लगाइएगा, फिर दूसरी बार प्यार का नाम बोलिएगा, फूंक लगाइएगा पूरब दिशा में। इसी प्रकार से आपको पांच बार अपने मोहब्बत को, अपने प्यार को, नाम को लेकर के फूंक लगाना है। फिर जैसे प्यार के नाम के साथ में हो जाए, बस एक बार अपना नाम बोले, दक्षिण दिशा में एक बार फूंक लगाए। जैसे दक्षिण दिशा में अपना नाम लेकर एक बार फूंक लगाए, दूसरी बार फूंक लगाए अपना नाम लेकर, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, छठी बार, सातवीं बार, जैसे सात बार अपना नाम लेकर फूंक लगाए, फिर आप क्या करें, दोनों लौंग जो है इसको आपस में ऐसे ऐसे इस प्रकार से बस ग्यारह बार स्पर्श करें और ग्यारह बार स्पर्श करने के तुरंत बाद इसी लौंग को ऐसे, ये जो बड़ा वाला उंगली होता है हथेली का और ये जो अंगूठा होता है, इसी से आपको पकड़ना है। और जैसे पकड़िएगा इसे अपने सामने रखिएगा, अपने दिल को मन को अस्थायी कीजिएगा, मन में दिल में विश्वास रखिएगा, छल कपट नहीं रखिएगा। फिर आप बोलिएगा, जो हम आपको मोहिनी टोटका मंत्र सिद्ध वशीकरण मंत्र बता रहे हैं उस मंत्र का प्रयोग कीजिएगा, उस मंत्र को बोलिएगा। सबसे पहले बोलिएगा त्रिवेदम त्रिवेदम त्रीम त्रीम मे वेदम अमुकी कुरु कुरु स्वाहा। जैसे हमने मंत्र को बोला वैसे बोलिएगा। फिर जहाँ पे मैंने अमुकी बोला है, ध्यान देने की बात वहाँ पे है, अमुकी के स्थान पे उस स्त्री, उस पुरुष, उस प्यार पार्टनर का नाम बोले। जैसे एक बार मंत्र का प्रयोग कर दे, इसी प्रकार से मंत्र का दूसरे बार प्रयोग करे, तीसरी बार करे, चौथी बार करे। लेकिन ध्यान रहे इसके बीच बीच में दिमाग जो अपने मन में अस्थायी किया है कभी टूट ना जाए, इधर उधर दिमाग ना चला जाए, नहीं तो आपका काम नहीं हो पाएगा, फिर से करना होगा। जैसे इतना इस मंत्र का प्रयोग दो बार तीसरे, चौथे, पांचवी, छठी, सातवीं, इसी प्रकार से कीजिएगा। जैसे कुछ बार मंत्र का प्रयोग कीजिएगा, इस लौंग को आपस में सटाए हुए ही किसी भी कागज़ में, किसी भी कपड़े में, वस्त्र में रख करके अपने पर्स पॉकेट में दिन में रखिएगा और रात में अपने तकिए के नीचे दबा करके सोइएगा। जैसे इसी प्रकार से एक दो दिन खत्म हो जाएगा, तुरंत देखिएगा असर चमत्कार। किसी किसी का तो आधे से एक घंटे में भी हो जाता है, लेकिन आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय लगेगा तो चौबीस घंटा, और चौबीस घंटे के भीतर में ही आपका प्यार आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देगा, आपसे बात करना शुरू कर देगा और आपके बगैर एक मिनट भी नहीं रह पाएगा। और जो प्यार छोड़ कर गया है तुरंत वापस लौट कर आ जाएगा। मन चाह प्यार भी तुरंत आपके वश में होगा, प्यार करेगा, मोहब्बत करेगा, गुलामी करेगा।